नमस्ते दोस्तों, आप सभी लोगों का स्वागत है आपके ही YouTube channel Nayan Pokharkar professional trader में। ये वीडियो में हम लोग येस बैंक का डिटेल टेक्निकल एनालिसिस करेंगे प्राइस एक्शन के हिसाब से। येस बैंक का जो अभी fpo आया था उसकी वजह से येस बैंक बहुत न्यूज़ में है, तो बहुत सारे लोगों का रिक्वेस्ट आ रहा था कि येस बैंक में किस तरीके का मूवमेंट एक्सपेक्टेड है। तो हम लोग प्योरली प्राइस एक्शन के हिसाब से देखेंगे। तो अभी अगर आप मंथली चार्ट देखते हो तो मंथली चार्ट में आपको क्लियर कर दिखाई दे रहा है कि मार्केट जो है वो एक स्टीप डाउन ट्रेंड में है और मार्केट अभी लाइफ टाइम लो के करीब ही ट्रेड कर रहा है। तो इसका अगर हम लोग डेली चार्ट के ऊपर जाके देखते हैं तो डेली चार्ट में यहाँ पे आपको क्लियर कट दिखाई दे रहा है कि डेली चार्ट में ये 12 मार्च के दिन जो लो बना था वहाँ से लो बना के मार्केट बहुत बड़े अप साइडेड मोमेंटम देके दोबारा मार्केट यहाँ पे ऑलमोस्ट 87 के करीब गया था। 87 से दोबारा प्रॉफिट बुकिंग स्टार्ट हुआ और मार्केट नीचे आने लगा और नीचे आने के बाद 1 अप्रैल के दिन दोबारा थोड़ा सा बाइंग यहाँ पे आ गया और बाइंग आने के बाद दोबारा मार्केट ने यहाँ पे हाई बनाया तीस रुपये का। तो यहाँ पे अगर आप देखोगे तो 12 मार्च के टाइम पे सत्रह रुपये से मार्केट ऊपर गया था, सत्रह रुपया पैंतालीस पैसे से, और उसने हाई बना था, बनाया था एटी सेवन रुपीज़ थर्टी पैसे का। उसी तरीके से एक अप्रैल के दिन मार्केट ने लो बनाया था तेईस बीस रुपया पच्चीस पैसे का और फिर उसके बाद मार्केट ने हाई बनाया तीस रुपये का। तो यहाँ पे एक बात आपको क्लियर कर दिखाई दे रही है कि ये जो लेवल यहाँ पे मैंने ड्रॉ करके बताए हुए हैं as a support level act होते हैं। तो आप लोगों को सपोर्ट लेवल का और रेजिस्टेंस लेवल का बेसिक साइकोलॉजी समझना पड़ेगा मार्केट में। जो लोगों ने यहाँ पे बाय किया रहेगा तो ऊपर जाके सेल किया रहेगा तो वो लोगों ने यहाँ पे पैसा बनाया रहेगा। उसी तरीके से जिन लोगों ने यहाँ पे बाय किया रहेगा ऊपर जाके सेल किया रहेगा तो वो लोगों ने यहाँ पे पैसा बनाया रहेगा। तो ये दो टाइप के जो इन्वेस्टर है, वो दो टाइप के जो स्विंग ट्रेडर है, वो दोबारा ये लेवल पर आने की पॉसिबिलिटी है। दूसरा एक इंपॉर्टेंट पॉइंट जो अभी मार्केट में न्यूज़ में चल रहा है that is a Yes Bank का fpo। तो येस बैंक एक छोटे जो रिटेल निवेशक होते हैं वो रिटेल निवेशकों का भी बहुत ध्यान अभी इस स्टॉक पर बना हुआ है। तो यहाँ पे ये जो सपोर्ट लेवल बन रहा है, ये सपोर्ट लेवल के करीब आके मार्केट ऑलरेडी दो बार ऊपर घूम चुका है। तो तीसरी बार दोबारा जब मार्केट यहाँ पे आया हुआ है तो यहाँ पे ये रेट में एक वॉल्यूम का भी अच्छा खासा कंफर्मेशन यहाँ पे हमें मिल रहा है। तो यहाँ पे एक थोड़ी सी पॉसिबिलिटी ये बनती है कि मार्केट थोड़ा ऊपर भी जा सकता है और ऊपर जाने के बाद ये जो रेजिस्टेंस लेवल है, ये जो गैप यहाँ पे बन रहा है, ये छोटा सा गैप यहाँ पे रेजिस्टेंस लेवल की तरह एक्ट हो सकता है। तो यहाँ पे अभी भी अगर आप देखोगे तो फंडामेंटली उनके जो प्रॉब्लम है वो कंटिन्यू है। उनका जो फंडामेंटल के हिसाब से इशू चल रहे थे वो अभी भी इशू सॉर्ट आउट नहीं हुए हैं। डेली चार्ट के बजाय हम लोग मंथली चार्ट के ऊपर, वीकली चार्ट के ऊपर देखेंगे तो वहाँ पे भी क्लियर कट अभी डाउन ट्रेंड ही बता रहा है। लेकिन अगर डेली चार्ट में हम लोग डिटेल एनालिसिस करते हैं तो डिटेल एनालिसिस में एक थोड़ा सा अपसाइडेड स्विंग यहाँ पे मिलने की पॉसिबिलिटी है। मैं आपको पॉसिबिलिटी बता रहा हूँ, ये अनुमान है, ये गलत भी हो सकता है, सही भी हो सकता है, लेकिन जो टेक्निकल पैरामीटर प्राइस एक्शन के हिसाब से अभी मुझे जो बता रहे हो मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। मार्केट इंपॉर्टेंट सपोर्ट लेवल के करीब आ चुका है। सपोर्ट लेवल के करीब आने के बाद यहाँ पे अच्छा खासा वॉल्यूम के साथ मार्केट ने कल क्लोजिंग दिया हुआ है, तो इससे एक पॉसिबिलिटी बन रही है कि मार्केट यहाँ से थोड़ा सा बाउंस बैक होने के चांसेस है। तो इसी तरीके का same price action trading strategy मैं मेरे खुद के अकाउंट में भी ट्रेड करने के लिए यूज़ करता हूँ। और ये जो अपना टेलीग्राम का फ्री चैनल है, ये फ्री चैनल में यहाँ पे फ्री के सिग्नल्स भी मैं इंट्राडे के देता हूँ। तो ये फ्री चैनल का लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन की बॉक्स में दिया हुआ है। आपको चाहिए तो आप ये चैनल के ऊपर क्लिक करके, ये Telegram Channel के लिंक के ऊपर क्लिक करके उसे ज्वाइन कर सकते हो। उसी तरीके से YOUTUBE के ऊपर अपना एक एजुकेशनल चैनल है Nayan Pokharkar प्रोफेशनल ट्रेडर के नाम से। तो ये एजुकेशनल चैनल के ऊपर ऑलरेडी मैंने बहुत सारे एजुकेशनल वीडियोस डाले हुए हैं। तो मेरी आपसे रिक्वेस्ट रहेगी कि ये चैनल को आप सब्सक्राइब कीजिए और सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकॉन का बटन दबा दीजिए। तो जैसे ही मैं कोई नया वीडियो लॉन्च करता हूँ इमीडिएट आपको उसका नोटिफिकेशन आ जाएगा। अगर ये शॉर्ट वीडियो आपको अच्छा लगता है तो इसको लाइक कीजिए और लाइक करने के बाद शेयर कीजिए, तो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक ये वीडियो पहुंच जाएगा। अगर आपको किसी पर्टिकुलर स्टॉक का कंप्लीट टेक्निकल एनालिसिस करके चाहिए तो कमेंट सेक्शन में मुझे वो स्टॉक का नाम बता दीजिए, तो मैं मेरी तरफ से वो एनालिसिस करने की पूरी की पूरी कोशिश करूंगा। ये येस बैंक का जो एनालिसिस आज मैंने आपको करके दिखाया है, ये कमेंट सेक्शन में ही मुझे कुछ फॉलोअर्स ने बताया था, तो उनकी रिक्वेस्ट के ऊपर ही मैंने ये वीडियो बनाया हुआ है। तो आशा है कि ये वीडियो आपको अच्छा लगा रहेगा। Thank you very much.